प्रेंड्स आप लोग सब कैसे हैं बढ़िया होंगे मैं रेडी हो गई हूं यह देखिए बैक बिगरा और ओला भी नीचे आ चुका है मुझे जाना है अभी पतंजली यो ग्राम के लिए निकलना है और लाडो सो रही है तो इसको मैं उठाना चाहती हूं थोड़ा सा प्यार करना चाहती हूं प्यार कर नहीं पा रही हूं कि हजबन बोले तुमको जाते देखेगी ना गाड़ी में बैठते देखेगी तो बहुत रोएगी और चुप होने का नाम नहीं लेगी और बोलेगी ममा चाहिए ममा चाहिए तो इसलिए इसको मत उठाओ लेकिन मैं फिर भी इक गुड़ बाइक किस जरूर देना चाहूंती है बहुत खराब लग रहा है उसको पता भी नहीं कि ममी जाने वाली है और सबसे ज़्यादा मुझे फिक्र अगर होगा तो मुझे आदी के लिए होगा लाड़ों की इतनी फिक्र नहीं है मुझे आदी की ज्यादा फिक्र ह कि लाड़ों सब प्यार करते हैं और आदी को जो पापा के तरफ से टाट पड़ता है तो मैं होती जो इसको बचाती हूं तो यह कह रहा ममा आप प्लीज मत जाओं तो अब जाने का टाइम आ गया है टाइम देखिए आट-पांच हो रहे है को ला वाले का पोल आ गया था व बेन गड़ी के बाहर खडी है तो उल्कुल आ वहा तर आने के लिए वही जा रहे हैं लोगा अगला जीब साल लग रहा है इंवड़ जाई आं और आपने ख्याल दखना है अगया टो आज आई गड़ी बच रहा है दस चालीज पर अभी बच रही है दस चालीज पर अब लोग कहाँ फसेव एगे ट्राफिक में हम लोग फसेव हैं वह तो टाइम से पहले में निकल गई हस्बंड बोल रहे थे और फुरा लेट से निकलने के लिए लेकिन मुझे पता था यह आफिस टाइम में जादा मिलेगी तो हम बोले कि नहीं पहले निकल जाते है तो जादा अब मिज़े जाना है गेट नमबर अटीसिक्स थर्टी फोग रहा है 1134 मेरा पर्स का भी चेकिंग हो गया नीचे आई हूं अंडर ग्राउंड है यहां पर पताने की पुरा का फ्लाइट के लिए विए क्या करना है पूछना पड़ेगा आगे का प्रोसिस कुछ पता है नह अब विदिन तेन मिनट्स मेरा बोडिंग पास और मेरा पर्स का चेकिंग जैकेट बिल्ट सब पर चेकिंग हो गया सौट कर्ट में कि इसी मैं बोली ना मेरे इमिर्जंसी यह बारे दसकी फ्लाइट है तो फटा फट मेरा सबसे स्टार्टिंग नीए सबसे वाले जो होते ह इसान में जाना है स्ट 11.40 बचरा भी एए थिंक 11.22 या 23 में आई थी 11.40 में मैं यहां पर एर्पोर्ट में पैर रख रही हूँ बोडिंग पास बन गया मेरा सिक्योर्टी चेकिंग हर जगा से पास मेरा बन गया है और यह रहा फ्लाइट यानि कि लबक 15 मिनट में सबजे तो मेरा सारा काम हो गया सौटकट में थैंग और मैं बताने सती ही मेरा हाटबटी का तेज हो रहा था यहां पर मुझे इन करना है तो अब मैं पहुच चुके मैं सच में डर गई थी एक पल के लिए लगा कि मेरा फ्लाइट तो मिस हुआ ही और जब मैं बोडिंग पास बनाने के लिए पहुची भी थी तो बोडिंग पास क्लोज हो जुका था बहुत रिक्वेस्ट करने पे फिर वो मेरा लगेज लिया बोडिंग पास दिये और फिर फ्लाइट में ये खाना मिला मैं सुभा से कुछ खाई भी नहीं थी क्योंकि आठ पाच को निकली थी आपने घड़ी देखा भी और अभी टाइम भी हो गया तो पर केक डिएड़ बचे रहते हैं खाना जब मिला मुझे चावल सबजी साग मिक्सवीज है यहां पे और ब्र ब्रेट बटर में खाती नहीं हुए आप भी जानती से लिए मैं ब्रेट बटर छूड़ दी करते हुए कि लिए यहां, करते हैं yourself भी हो फाइनली अब देखते हैं योगराम पहुचते हैं जल्दी जल्दी धाई तो बच गया है यहाँ पे लगेज मिर रहा है तो यहाँ तो गुल-गुल हुन रहा है लगेज अब मुझे लगेज पहुचते हैं मेरा by पास भी बहुत सबसे लास्ट में बना था ना तो ना मेरा ट्रॉली भी सबसे लास्ट में आएगा इसलब है ने Sudan ट्र pixel नहीं आए याज मुझे तो ऐसा ही कुछ लग रहा है अभी तक मुझे अपने ट्रॉली सखाइने दे रही है वो रही मेरी ट्रॉली, यह रही मेरी ट्रॉली, जो यह भीया पकड़े, यह मेरी वाली है, अब मिल गया है मेरा लगेश, तो अब अपना लगेश लेकर कि मैं बाहर निकलती हूँ, और किसी कैप आले, उसे बात करना पड़ेगा, यह ग्राम के लिए, लिखते हैं कितना यहां तो इतने सारे कैप लेखे रहें, किसी एक से बात करनी पड़ेगी, अब हम लोग जा रहे हैं, यह ग्राम, यहां सभी यह ग्राम किता किलमेटर है? यह ग्राम किलमेटर है, देहरादून एयरपोर्ट से, और कितना घंटा लगी? तो कितना टाइम लग जाएगा? लेड़ दो घंटा, रोड उसमें लास्ट टाइम में गई थी तो बहुत खराब था, अब भी शायद बन रहा है, उसमें बन रहा था रोड, अब बन चुका होगा नहीं परता है, यह मैं तीसरी बार जा रहे हूं, पर एक साल के बाद जा पर जाएगा तेसरी बार लेकिन एक बार भी गंगा सुना नहीं कियों, किसमत की बात है, हरीदवार आने से क्या होता है, किसमत में भोब नहाना तो नहा लेंगे, बाएगा प्राउस करके आ गई हूं, गाओ में रोशन बात नाम बता रहे हैं, के है गाओ, यह है यहां का लास्ता पहुच गए फैनली के है मेन गेट क्राम का रोड काफी अच्छा था खराब नहीं था लास्टाइब मैं थे रोड खराब था तो अब निकलते हैं मैं सिर्फ सिंगल डोज ली थी इसलिए मैं अपना आटी पिस्या रिपोर्ट दिखाई तो मुझे डारेक्ट इंडर कीज मिला था 29 यहां मैं आई हूं और आपको मैं दिखा देती कि टेंट कोटेज अंदर से कैसा है अंदर से जो भी है वो मैं आपको दिखा रही हूं थोड़ा सा मैं आपको बात्म भी दिखा देती हूं लेकिन हां मैं यहां आई और यहां आने के बाद एक घंटे के बाद पतंजली वेलनेस चली गए थी आप नेक्स्ट ब्लोग तो